चप्रस जिले के जेपी उनिवर्सिटी प्रबंधन पर धांदली का आरोप लगा कर चात्रों ने आंदोलन छेड़ दिया है। समातक के सेशन लेट होने के वज़ा से चात्र उख्र हो चुके हैं। चात्र इस बात से दुखी है कि गरबड़ी में सुधार काउनी आशवाशन तो दिया जाता है लेकिन कोई कारवाई नहीं होती। पिछले दिनों जब रिजल्ट आई थी PG 17, 18, 20 और 19, 21 की उसमें परिच्छा फल में बहुत बड़े पैमाने पर गरबड़ी सामने आई थी। और ये गरबड़ी सिर्फ ये इसी परिच्छा की गरबड़ी का मामला नहीं है। पिछले कई सालों से लगतार असनात्त की परिच्छा हो या PG की परिच्छा हो या बीएड की परिच्छा हो या स्वज विद्यार्थियों की परिच्छा फल की बात हो। सभी परिच्छा फल में और अंग पत्र में लगतार गरबड़ी सामने आ रही है। और ये गरबड़ी पिछले क्यार क्मात सालों से लगतार जारी है। पिछले दिनों PG परिच्छा फल में गरबड़ी के बाद हम सभी स्षाथ संगठन के लोग मिल करके कुलपती महोदे से हम लोग ने मिलने का काम किया था उस समय मौझूद कुलपती जैप्रगास विश्विद्धाले के परिक्षानी अंत्रक भी मौझूद थे उन्होंने हम सब को स्वासन दिया कि आगे आने वाले दिनों में दस तारीक तक परिक्षाफल की जो गरवरी परिक चात्रों का सोसन किया जाता है चात्रों ने ऐलान कर दिया है कि अब आरपार की लड़ाई होगी ग्रेजुएशन के जितने भी स्वुजेंट हैं उनका फर्स्ट एर में जो एड्मिशन होता है उसका सीट इतना कम है कि बहुत सारे बच्चे वंचित रह जाते हैं मतलब नमांकन देने से तो सबसे पहले इसको संख्या है सीटों का इसको बढ़ा कर असी हजार किया जाए और उसके बाद जो एड्मिशन हो जाता है उसके फर्स्ट एर का एक्जाम होने में दो साल लग जाता है और इसी साब से पूरे ग्रेजुशन को कंप्लीट होने में छे से साब साल कर समय जो साल के बाद ग्यामने बाद चार-पांच महीने हो गए है अभी तक रिजल्ट नहीं आया है पता नहीं रिजल्ट कब तक आएगा रिजल्ट आने कि कितने दिनों के बाद उसका क्लास सुरू हो गया यहां तो क्लास भी नहीं चलता है उसका सेकेंड एर का एक्जाम फिर सब्सक्राइब करेंगे उसका एज जब खतम हो जाएगा तो पिर हमारी ग्रेजुएशन की डिगरी मिलके करेंगे क्या करेंगे हम उसका चात्र लगातार परीक्षर रेजल्ट में धानली का आरोप लगा रहे हैं लेकिन उनकी बातों पर विचार की जगा इस मामले से पल्ला जानने की लगतार कोशिशे की जा रही है ऐसे में अगर चात्र आंदोलन भड़कता है तो इसके लिए प्रशाशन भी कम जब्मेदार नहीं होगा चब्रा से बोलता बिहार की रिपोर्ट आपको यह रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं साथ ही अगर आप